नमस्कार, आप देख रहे हैं Public Views India. मैं आपके साथ Jitendra Shukla. दिल्ली चुनाव में आखिरकार पाकिस्तान की एंट्री हो गई और एंट्री भी किसकी? इमरान खान के जो बहुत बड़बोले नेता हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर हैं। समझिए वहाँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी होता क्या है, वो रोज़ ऐसे बयान देते रहते हैं। और अब वो अपील कर रहे हैं दिल्ली की जनता से कि प्रधानमंत्री मोदी को हराओ। उन्होंने अपील करी है, इस पर तुरंत हमारे मुख्यमंत्री एक्टिव होते हैं और कहते हैं आप कैसे कह सकते हैं, ये हमारे, ये मेरा नहीं पूरे देश के प्रधानमंत्री और हमारा आंतरिक मामला है, इसमें आप हस्तक्षेप ना करिए। फवाद चौधरी आ गए सर, अपील कर रहे हैं हराइए मोदी को, पाकिस्तान अपील कर रहे हैं।
देखिए मैं आपको एक चीज़ आज बताऊं, एक चीज़ बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़, जो फवाद चौधरी हैं, इन्हीं के कुछ आ, चिलगोजे जो हैं, जिनका नाम था आ, सहजिल इमाम, सहजिल सहजिल इमाम, सहजिल इमाम सहजिल इमाम ने मुझे सिखा दिया एक चीज़ कि फवाद और मवाद यही है लोग। फवाद मतलब मवाद, मवाद मतलब गंदगी। अब फवाद जो चौधरी हैं वो हमेशा से गंदगी और पॉटी करते रहे हैं देश की खिलाफत, खासकर हमारे देश की खिलाफत में बोलते रहे हैं। और रही बात है एंट्री की, तो वो जानते हैं कि एंट्री इन्होंने क्यों दिया है। ये सब कुछ एकदम प्लान था। केजरीवाल जी का प्लान था कि तुम ट्वीट करना और मैं मोदी जी को डिफेंड करने के लिए आ जाऊंगा कि हाँ मोदी जी ये हमारा आंतरिक मामला है, इसमें फवाद चौधरी नहीं आना चाहिए। ये एक सिंपैथी है, क्योंकि जानते हैं कि वहाँ पे वहाँ के वहाँ के पुजारी लोग यहाँ पे हैं इस देश में। अगर उस देश के पुजारी लोग नहीं होते तो शाहीन बाग में शाहीन बाग में जिन्ना वाली आज़ादी वाला स्लोगन नहीं बजता। अच्छा चलो स्लोगन बज भी गया, टंग स्लिप हो गई, टंग स्लिप हो गई, तो जो टंग स्लिपिंग के बाद लास्ट में जो ताली बज रहा था ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे बज रहा था ना शाहीन बाग में, जैसे लोग बोलते थे जिन्ना वाली आज़ादी आज़ादी आज़ादी, जिन्ना वाली आज़ादी आज़ादी आज़ादी। तो चलो ठीक है, मान लो कि एक आदमी स्लिप कर गया, लेकिन नीचे जो समर्थक थे, देवता थे, जो भक्त लोग थे नीचे, श्रोता जो हाँ, हाँ, ले रहे थे वो लोग, वो तो गलती नहीं करेंगे ना। आ देखिए ये सिर्फ कांड यहाँ पे नहीं हुआ है, मैं आपको जेएनयू में ले चलूँगा। जेएनयू मतलब कि मैं आपको जेएनयू ले जाऊंगा नहीं, जेएनयू में ले चलूँगा कि जेएनयू में दिल्ली सरकार के फंड से जेएनयू का सारा पैसा, सैलरी जो उनके, जो यहाँ पे जंगली जानवर पाए जा रहे हैं उनके लिए मेंटेन करने के लिए जेएनयू में क्या हुआ था, अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिंदा हैं। आ, उनके फाइल को केजरीवाल जी ने दबा के उसे बैठ गए हैं कुंडली मार के कि मैं तो आपको दूंगा ही नहीं, आ किसी को जो भी जांच करना है कर लो, मेरे चिलगोजों को तुम लोग कैसे छू छू सकते हो। तो देखो कैसे कैसे एंट्री है। उसके बाद जामिया में, जामिया में भी, जामिया में भी नारे लगे थे पाकिस्तान के सपोर्ट में। और उसके बाद अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि आ, आ, केजरीवाल का जो ये समर्थ एमएलए है ओखला से, अमानतुल्लाह खान, इन्होंने क्या इन्होंने क्या बोला था कि बाटला हाउस इनकाउंटर गलत हुआ है, आतंकवादी, अब पूरे दुनिया जानती है कि आतंकवादी सस्ते किस्म के उच्च क्वालिटी के आतंकवादी कहाँ मिलते हैं, पाकिस्तान में मिलते हैं। लेकिन कहाँ पैदावार होते हैं वो? पाकिस्तान में। हाँ, जो जो पैदा हो रहा है वहाँ पे, और उनको यहाँ पे लाके और उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है, और उन ब्रांड एम्बेसडरों का जो डायरेक्टर है ये केजरीवाल है। ये ट्रीटेड पूरा एकदम प्लान था कि आप फवाद जी आप मवाद करना, फवाद जी आप मवाद करना और मैं साफ करने के लिए आ जाऊंगा। और साफ किया ना कि
मैं कुमार विश्वास ने सवाल पूछा ना सर कि आपके कैसे परिवर्तन आ गए, आप प्रधानमंत्री को मंदबुद्धि बोल देते हैं, आतंकवादी बोल देते हैं, और फिर आप, आप सेना से सबूत मांग लेते हैं, सेना के शौर्य से सबूत मांगते हैं, और आप अब, अब सफाई दे रहे हैं। आप पाकिस्तान के, जो पाकिस्तान के पोस्टर बॉय बने हुए थे, जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी तो पाकिस्तान के पोस्टर बॉय सबसे पहले ArvindKejriwal को प्रेजेंट किया गया था। तो यही कुमार विश्वास ने पूछा कि तब आप कहाँ थे, और आज, और कपिल मिश्रा ने भी यही कहा कि मैंने तो बोला था इंडिया पाकिस्तान का मैच होने वाला हो, होगा ग्यारह, आठ तारीख को, आप देख लीजिए आज सच हो गया।
देखिए ये बिल्कुल जायज़ है। और बोला जो कुमार विश्वास जी ने पूछा इनसे इतने भी तीखे सवाल, इनको चुभेगा, रात में नींद भी नहीं आएगा, इनको रात में काम चुन लेना पड़ेगा आज केजरीवाल जी को, कि जिस तरह से तीखे सवाल पूछे गए हैं। और इसलिए और बार बार बीजेपी बोलती रही दिल्ली में, अब बोल रही है कि राष्ट्रवाद पे चुनाव हो रहा है, आलू प्याज पे नहीं, राष्ट्रवाद पे। और आपके चैनल के माध्यम से मैं ये भी बोल दूं कि प्याज, टमाटर, आलू, गाजर ये सब तीन महीने में उपजाए जाते हैं, लेकिन ये जो चिलगोजे उपजे हुए हैं ये दस बारह साल से, बीस साल से, और ये बिल में छुपे हुए हैं। अब मोदी जी जो राष्ट्रवाद से पेस्ट, पेस्ट कंट्रोलिंग कर रहे हैं ना, उससे बाहर निकल रहे हैं तड़प तड़प के, और यही सब कर रहे हैं। अब बताइए कि एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि जो आज, आज, आज ये बोल रहा है कि ये आंतरिक मामला है, आंतरिक मामला है, केजरीवाल ने बोला है कि बिड, कुछ कुछ चैनलों का हेडलाइंस बन रहा है, एनडीटीवी का हेडलाइंस बना है कि केजरीवाल ने जवाब तो दिया, केजरीवाल ने बचाव, प्रधानमंत्री मोदी का बचाव किया।
केजरीवाल ने दिया जवाब।
मेरी तो नींद ही खुल गई कि प्रधानमंत्री का बचाव केजरीवाल कर रहा है, ऐसा क्या हो गया भाई? प्रधानमंत्री क्या नाम है, सब लोग हट गए क्या, केजरीवाल बॉडीगार्ड बने हुए हैं। लेकिन जैसे देखा कि पाकिस्तान के फवाद ने मवाद किया है, पाकिस्तान के फवाद ने मवाद किया है, तो उसको साफ करने के लिए अब बताइए कि उस समय, चलो ठीक है मैं मानता हूं कि आपने ऐसी जो भी कुछ बोला, जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था तो पेन ड्राइव किसने मांगा था? एचडी क्लियरिटी का पेन ड्राइव इन्होंने मांगा था ना कि आप पेन ड्राइव दीजिए, दिखाइए पेन ड्राइव कि आपने कहाँ कहाँ बम डाले, कहीं हमारे मौसी के बेटे पे तो नहीं डाल दिया, हमारे दोस्तों पे नहीं डाल दिया जिनके मैं गले मिलता हूँ, इन्हें पेन ड्राइव मांगा था। उसके बाद देखिए दूसरी बात, जो एयर स्ट्राइक हुआ था उसमें भी इनके कुछ मंत्री लोग बोले थे कि यार एच डी क्लियरिटी मिलनी चाहिए था। शादी ब्याह है क्या? एयर स्ट्राइक है, वहां विमान शू जाती है, शू आ जाती है, जाती है ना, इतना स्पीड की पूछिए मत, पलक झपका के गायब, और उसका वीडियो बनेगा।
फोर के में दे देते।
<laughs> मैंने वीडियो बनेगा, बताइए, शादी ब्याह का वीडियो है। अरे वीडियो तो हम तुमसे मांगे थे, बीजेपी ने वीडियो मांगा था, आप प्रकांड पत्रकार हैं, आईएएस अधिकारी को पीटा गया था इसी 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 खांसी मैन के घर पे पीटा गया था ना। और उस समय जैसे पूछा गया कि भाई एचडी क्लैरिटी के कैमरा, वो क्या नाम, वीडियो दो, नहीं है, न, कैमरा खराब है, जांच करवा लो, कैमरा खराब है, बोला था ना ये बात, ये बोला था। उसके बाद देखिए, तो इन्होंने कैमरा का एचडी क्लैरिटी नहीं दिया, क्लैरिटी दिया संदीप कुमार, इनका विधायक जो है, मंत्री, खाद्य मंत्री, उसने क्लैरिटी दिया था। एक महिला मित्र के साथ मसाज ले रहे हैं, आ उसी मसाज से एक प्रिंट आउट निकाल के दे दिए कि राशन कार्ड ले लो भैया। उस उस आंटी को उन्होंने बोला था कि आप मेरे पास आना, अब मेरे पास एक ऐसा मशीन है कि हम दोनों मिल जाएंगे तो राशन कार्ड का प्रिंट आउट निकल जाएगा। आ देखिए, ये ये एनार्किस्ट आदमी है, एनार्किस्ट आदमी, आपको मैं पूरा बोलूंगा, पूरा पोल इसको खोलूंगा आज आपके चैनल के माध्यम से। जैसे इस एनार्किस्ट ने बोल दिया कि जैसे कुछ हो तो बोल देना कि मैं दलित हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं अल्पसंख्यक हूँ, मेरी बीवी मुझे भाग के मार के भाग गई है, ऐसी ऐसी बातें। जैसे प्रिंट आउट का प्रिंटर मशीन मिला इसके पास, लोगों ने देखा, बहुत लोगों ने एंजॉय भी किया उस वीडियो को, लेकिन लेकिन ऐसा वीडियो नहीं आना चाहिए, ये लोकतंत्र में कभी शोभा नहीं देता। लेकिन जैसे उन्होंने देखा कि ये तो क्या नाम इस तरह का वीडियो शेयर कर रहा है, तो जैसे वो पत्रकार से मीडिया पूछी मुंह में माइक डाल के, क्या भाई आप क्या नाम है, आप महिला के साथ वो प्रिंट आउट निकाल रहे थे राशन कार्ड का, क्योंकि खाद्य मंत्रालय है, आप आपके पास खाद्य मंत्री है, तो सीधा बोल रहा है, सीधा सीधा खड़ा होके कि मैं तो दलित हूँ जी, मैं तो दलित हूँ। अब लो, अब जो कुछ कुछ जो मूर्ख हैं, मैं आपके चैनल के माध्यम से बोलता हूँ, उसको फिर वहीं ले जाऊंगा कि राहुल गांधी जो कुछ हैं अपने पुरखों की वजह से, राहुल गांधी जो कुछ हैं अपने पुरखों की वजह से, और केजरीवाल सीएम है तो कुछ मूर्खों की वजह से। अब मैं आता हूं यहां पे, मूर्खों कैसे देखिए, दलित इसलिए बोला कि जानबूझ के, जानबूझ के ताकि मुझे सिंपैथी मिले, लेकिन देश की जनता जानती है कि जब प्रिंट आउट से जीरोक्स कॉपी निकाल रहे थे उस समय हम याद नहीं किया कि हम दलित हैं या चाहे दलित नहीं हैं। और उसके बाद आप बोल रहे हो कि क्या नाम है कि हम दलित हैं, और अब मैं आपको पाकिस्तान लेके जा रहा हूँ।
कि अभी आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें इसके सपोर्ट में लोगों ने बोला है। बड़े बड़े चैनल डिबेट होते हैं केजरीवाल के लिए पाकिस्तान में, बड़े बड़े चैनल्स डिबेट होते हैं पाकिस्तान में कि वहाँ के मुख्यमंत्री ने बहुत अच्छा हुक्म को, हुक्मरानत को बहुत अच्छा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बहुत अच्छा उनको सम्मिलित कर रहा है, अल्पसंख्यकों को बहुत गोद में बैठा रखा है। क्या कर रखा है? गोद में लेके चल रहा है क्या अल्पसंख्यकों को? अब मोदी जी मार रहे हैं, मोदी जी मार रहे हैं क्या मुसलमानों को? नहीं, देश के वज़ीर आज़म ने कहा है हिंदू मुसलमान सिख ईसाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि वो देश के नागरिक हैं। लेकिन इस व्यक्ति का, इस व्यक्ति का ये भड़काऊ हमेशा करता रहता है और हमेशा गलत बयान देता रहता है। और जिस तरह से कुमार विश्वास जी ने आज तीखे सवाल किए हैं पाकिस्तान का कनेक्शन जोड़ के, आज रात में केजरीवाल जी को कायम चूरन खाना ही होगा। नॉर्मल पानी से, लुकवार्म वाटर हल्का सा, क्योंकि जब हाँ, क्योंकि नहीं खाएंगे तो कल आके कुछ ना कुछ उल्टी करेंगे, क्योंकि कब्ज का इनको प्रॉब्लम हो जाएगा। जी, एक अपने एक बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड वाला स्टोरी मैं बताता हूँ।
हाँ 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 हाँ।
जो कुछ लड़के ऐसे होते हैं ना जो सीरियस में लड़की को बोलते हैं I love you, और जब लड़की मना कर देती है तो घर में जाते हैं दारू उरू पी के, और फिर फ़ोन करते हैं कि अ, हेलो अ, हेलो, नहीं मैं, मैं सुनो ना, कहाँ पे हो?
फ़ोन करते हैं। I really love
नहीं मैं फ़ोन रखो, नहीं मैं खाली जाना चाहता कहाँ पे हो, नहीं कहाँ पे हो, कहाँ पे, हाँ फिर फ़ोन रख देगा। हाँ सुनो हेलो पुष्पा कहाँ पे हो तुम? तो बोला अ, नहीं मैं पहचाना चाहता तो तुम हो कहाँ पे, बस फ़ोन रख देगा। और लास्ट में क्या करेगा, जब मना कर देगी तो किसी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के बाथरूम में जाएगा, दरवाजा के पीछे लिख देगा पुष्पा का नंबर, बर्बाद कर देगा उसको। तो यही हाल है, यही हाल है केजरीवाल जी का, केजरीवाल जी का यही हाल है। देखिए
तो सोनम गुप्ता बेवफा लग रहा है, उन्हीं ने लिख दिया था।
लेकिन देखिए देखिए इसीलिए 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 कि ताकि उसको बर्बाद कर दूं।
नहीं नहीं रेलवे के टॉयलेट पे जो नंबर लिखते थे बच्चे।
सोनम को।
नहीं तो अब मैं आता हूं चुनाव पे कि, कि जानते हैं कि ये चुनाव राष्ट्रवाद पे लड़ा जा रहा है और जो यंग वोटर्स हैं ना, जिसमें देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने बोल दिया है कि चुनाव राष्ट्रवाद बनाम टुकड़े टुकड़े गैंग होने वाला है। और टुकड़े टुकड़े गैंग बोला गया है, इसमें सच गलत, सॉरी गलत बोला ही नहीं गया है। क्या ये कन्हैया, माफ कीजिएगा, डफली वादक, डफली वादक, डफली वादक, डफली वादक कन्हैया कुमार, उमर खालिद, आ, क्या नाम है वो मवाद डालने वाला शरजील इमाम, उसके बाद इम, आ, कौन, कौन हुसैन था वो जो जे अलीगढ़ का वो था, क्या नाम है, फॉर्मर
शरजील इमाम।
अगर हम आ गए तो देश।
चिकन, आ, क्या नाम है, हम देश के आ, बर्बाद कर देंगे। ये लोग इनके, इनके ये आदमी हैं। कहीं पे भी आपने एक ट्विटर पे देखा ये कि कहीं पे भी इस बयान को लेकर केजरीवाल ने उन लोगों को डांटा नहीं है, बल्कि चुपचाप सपोर्ट किया है। और आज के बारे में बता दूं, एक वीडियो आज मैंने ट्विटर पर देखा कि केजरीवाल जी ने एक बच्चे का वीडियो ट्वीट किया कि लड़का ये आईआईटी को आज संबोधित करेगा और ये लड़का दिल्ली सरकार से दिल्ली, अ, दिल्ली गवर्नमेंट स्कूल का पढ़ा हुआ लड़का है।
लेकिन जैसे इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पता चला कि वो तो गुजरात का लड़का निकला। आ, उसने केजरीवाल को रिप्लाई किया कि thank you so much Kejriwal ji, जो आपने मुझे इतना मेरी मेरे बारे में लिखा, लेकिन दुर्भाग्य है कि मैं दिल्ली के स्कूल से नहीं पढ़ा हूँ, मैं गुजरात के स्कूल से पढ़ा हूँ, जब देश के प्रधानमंत्री मोदी वहाँ के चीफ मिनिस्टर थे। तो कुछ भी ऐसा हो, अगर देखिए अगर देखिए अगर अगर हाफिज सईद दिल्ली के स्कूल से पढ़ाई करके जाता ना, तो ये ट्विटर पे ट्वीट कर देता कि देखा ये दिल्ली सरकार के दिल्ली के स्कूल से पढ़ के हाफिज सईद कितना अच्छा आतंकवादी बना हुआ है। कुछ भी अनर्गल बातें हो, आप केजरीवाल से सुन लीजिए। केजरीवाल और विवादित बयान पति पत्नी की तरह है, एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं और लास्ट में रात में बिस्तर पर सोएंगे ही। यही हाल है केजरीवाल जी का।